नमस्कार सभी दोस्तों को, मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूँ study with jyoti YouTube channel में। आप सभी को सामने दिखाई दे रहा है कि D S D triple S B दो हज़ार बाईस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आई हूँ, जो कि हमने दो हज़ार क्वेश्चन की सीरीज़ शुरू कर रखी है, तो उसको मैं कंप्लीट करवाऊंगी आपको। मैंने टोटल कितने क्वेश्चन करवा दिए हैं, एक हज़ार आठ क्वेश्चन करवा दिए हैं और आज हम दो सौ क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हमारे अभी कंप्लीट कितने हो जाएंगे, बारह सौ आठ क्वेश्चन हो जाएंगे हमारे कंप्लीट, ठीक है। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें, क्योंकि आपके जो TGT लेवल के में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी लेवल के मैं क्वेश्चन आपके लिए लेकर आ रही हूँ। ना तो ज़्यादा हाई लेवल के लेके आ रही हूँ, ना ही लो लेवल के लेके आ रही हूँ। तो आप इन वीडियोज़ को पूरा देखिए। जो मैंने ये जो पार्ट है हमारा, ये पार्ट कौन सा है, ये पार्ट हमारा है सिक्स पार्ट है, ठीक है। और मैंने पांच पार्ट इसमें करवा दिए हैं, दो सौ दो सौ क्वेश्चन है उनमें सभी में आज भी मैं दो सौ क्वेश्चन लेके आई हूँ आपके लिए, ठीक है। तो इनमें जो टॉपिक होने वाले हैं कौन कौन से होने वाले हैं, तो जो ऋग्वेद के, ऋग्वेद से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं हमारे वे हैं, इसमें यजुर्वेद से बनते हैं, सामवेद से और अथर्ववेद से बनते हैं जो हमारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वे हैं, निरुक्त से जो बनते हैं वे हैं, और सांख्य दर्शन या फिर योग दर्शन जो अन्य दर्शन उनसे। और आगे भी ऐसे ही वीडियो आपको मिलती रहेंगी, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। जो भी, क्योंकि नई वीडियो अगर आपके, आपके जो भी मैं बनाऊंगी तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, ठीक है। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। चलिए आज के हम क्लास को शुरू करते हैं अभी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा जो मैंने किस बारह सौ क्वेश्चन आठ क्वेश्चन आज कंप्लीट हो जाएंगे। ये हमारा कौन सा क्वेश्चन है, एक हज़ार नौवां क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन से। तो आज का क्वेश्चन हमारा है, तो ऋग्वेद के कितने स्रोत सूत्र हैं? तो ऋग्वेद के कितने स्रोत सूत्र हैं, ये है दो स्रोत सूत्र, ठीक है। आश्वलायन और सांख्यायन, कौन कौन से आश्वलायन और सांख्यायन, ये दो ऋग्वेद के स्रोत सूत्र हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, यजुर्वेद के कितने स्रोत सूत्र उपलब्ध हैं? तो यजुर्वेद के स्रोत सूत्र उपलब्ध हैं, उपलब्ध हैं आठ, ठीक है। देखिए कौन कौन से हैं, यहाँ साइड में लिखा हुआ है, मैंने आपको दिखाई तो नहीं दे रहा होगा लेकिन मैं बता देती हूँ। कात्यायन है, आपस्तंभ है, वैखानस, हिरण्यकेशी, भारद्वाज, मानव, ये हैं, ठीक है। तो इनको याद रखिए आप, कितने हैं, आठ हैं। और सामवेद के कितने स्रोत सूत्र उपलब्ध हैं? सामवेद के हैं दो, कौन कौन से हैं, आर से और ये तो एक मिनट, आर से और जैमिनी, ये दो स्रोत सूत्र सामवेद के उपलब्ध हैं, ठीक है। तो अथर्ववेद के कितने स्रोत सूत्र उपलब्ध हैं? एक है उपलब्ध, इसके कौन सा है, वैतान, इनका अथर्ववेद का स्रोत सूत्र उपलब्ध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। ऋग्वेद के गृह सूत्रों की संख्या कितनी है? तो कितनी है, तीन है ऋग्वेद के गृह सूत्र, आश्वलायन, सांख्यायन और कौशिकी, ठीक है। यजुर्वेद के गृह सूत्र कितने हैं? यजुर्वेद के गृह सूत्र आठ हैं। अगले चलते हैं हम।
सामवेद सामवेद के गृह सूत्र कौन से हैं? तो ये हैं ऋग्वेद के गोभिल खादिर जैमिनी है, ठीक है। गोभिल खादिर जैमिनी ये है सामवेद को। ऐसे अथर्ववेद के गृह सूत्र की संख्या कितनी है? अथर्ववेद के गृह सूत्र की संख्या है एक, ठीक है, वह कौशिक। चलिए आगे चलते हैं। सबसे प्राचीन धर्म सूत्र कौन सा है? सबसे प्राचीन धर्म सूत्र है गौतम धर्म सूत्र है, ठीक है। वशिष्ठ धर्म सूत्र किस वेद से संबंधित है? तो वशिष्ठ धर्म सूत्र है ऋग्वेद से, ठीक है। धर्म सूत्र किसका है ये? ऋग्वेद का है। आगे चलते हैं। मनुस्मृति में 160 श्लोक अक्षरशः किस धर्म सूत्र से उद्धृत होते हैं? ये होते हैं विष्णु धर्म सूत्र से, ठीक है। सुलभ सूत्र सॉरी सुलभ शब्द का तात्पर्य क्या है? जो सुलभ सूत्र हम पढ़ते हैं उसमें सुलभ का क्या तात्पर्य है? तो यज्ञवेदी उसका तात्पर्य है, ठीक है, यज्ञवेदी। गौतम धर्म सूत्र में कितने अध्याय हैं? तो गौतम धर्म सूत्र में अध्याय हैं अट्ठाईस अध्याय, ट्वेंटी एट, ठीक है। अगला है हमारा क्वेश्चन, सुलभ सूत्र केवल निम्न में से एक ही वेद से संबंधित है, किससे है? यजुर्वेद से संबंधित है, यानी कि जो अन्य तीन बच गए हमारे ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, उनके क्या नहीं है, सुलभ सूत्र प्राप्त नहीं होते हैं, यजुर्वेद के ही होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है, ऋग्वेद के कितने धर्म सूत्र हैं? ऋग्वेद के धर्म सूत्र हैं कितने? दो या एक, इनमें से एक ही है, यानी एक ही वशिष्ठ ये है धर्म सूत्र इनका ऋग्वेद का, ठीक है। यजुर्वेद से संबंधित धर्म सूत्रों की संख्या कितनी है? यजुर्वेद से संबंधित धर्म सूत्र की संख्या कितनी है? पांच धर्म सूत्रों की संख्या। अगला क्वेश्चन हमारा है, सामवेद से संबंधित धर्म सूत्र कौन सा है? तो सामवेद से संबंधित हमारा धर्म सूत्र है गौतम धर्म सूत्र। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अथर्ववेद का एकमात्र गृह सूत्र कौन सा है? एक अथर्ववेद का जो गृह है सूत्र है वह है कौशिक, ठीक है। पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या है अट्ठारह है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। उपपुराणों की सर्वसम्मत संख्या कितनी मानी गई है? तो ये मानी गई अट्ठारह। देखिए उपपुराण भी अट्ठारह है और पुराण भी अट्ठारह ही है। अगला प्रश्न हमारा है, पुराणों के अनुसार सृष्टि कितने प्रकार की होती है? तो पुराणों के अनुसार सृष्टि चार प्रकार की होती है, इस साइड में लिखा हुआ है, नित्य, नैमित्तिक, प्राकृतिक और आत्यंतिक, ठीक है। नित्य, नैमित्तिक, प्राकृतिक और आत्यंतिक पुराणों के अनुसार सृष्टि बताई गई है चार प्रकार की, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम। विष्णु पुराण के अनुसार प्रलय के कितने प्रकार होते हैं? विष्णु पुराण के अनुसार प्रलय के प्रकार होते हैं चार, ठीक है। पुराणों में कितने प्रकार की भक्ति का उल्लेख मिलता है? पुराणों में भक्ति मिलती है नौ प्रकार की, ठीक है। ये आप किसी भी चीज़ का अगर एंट्रेंस देने वाले हैं या फिर एंट्रेंस देते हैं शास्त्री वगैरह में एडमिशन लेने के लिए या फिर पीएचडी में एडमिशन लेने के तो के लिए ये भी ये क्वेश्चन पूछे पूछे जाते हैं उसमें भी, ठीक है। तो उसके लिए भी आप कर सकते हैं इन क्वेश्चन को, न कि आप डी ट्रिपल एस बी या फिर अदर एग्जाम के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी इनको याद कर लीजिए, देखते रहिए वीडियो को अंत तक।
कूर्म कूर्म अवतार से संबंधित घटना कौन सी है? कूर्म अवतार से संबंधित घटना है समुद्र मंथन, ठीक है। वराह अवतार से संबंध घटना कौन सी है? वराह अवतार से संबंधित घटना है पृथ्वी उद्धार, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, लौह स्तंभ से किस अवतार में भगवान प्रकट हुए थे? लौह स्तंभ से किस अवतार में भगवान प्रकट हुए थे? नरसिंह, ठीक है, नरसिंह जी। पुराणों के अनुसार शुभ अशुभ कर्मों का लेखा जोखा कौन लिखता है? तो ये लिखता है चित्रगुप्त, ठीक है, पुराणों के अनुसार। अगला प्रश्न हमारा है, देवताओं के के चिकित्सक कौन है? देवताओं के चिकित्सक कौन है? अश्विनी कुमार, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिए, अगला प्रश्न हमारा है, यमराज को अपने वाक चातुर्य से प्रसन्न कर अपने पति के प्राण किसने बचाए थे? सबको पता है, सावित्री ने बचाए थे, ठीक है। ब्रह्मा विष्णु महेश की परीक्षा लेने कौन से ऋषि गए थे? तो कौन से ऋषि गए थे? ये गए थे भृगु ऋषि, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, दमयंती को प्राप्त करने स्वयंवर में कितने देवता आए थे? तो कितने देवता आए थे? चार आए थे, ठीक है। अगला अगला प्रश्न हमारा है, परशुराम ने किस राजा का वध किया था? परशुराम ने किस राजा का वध किया था? कार्तवीर्य अर्जुन का, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, श्री कृष्ण ने किस पर्वत को अपने कनिष्ठिका पर उठाया था? ये उठाया था गोवर्धन पर्वत को, ठीक है। अगला प्रश्न है, विश्वामित्र की तपस्या किसने भंग की थी? विश्वामित्र की तपस्या भंग की थी मेनका ने, ठीक है। समुद्र मंथन से प्राप्त अमृत को मोहिनी बनकर किसने वितरित किया था? ये किया था विष्णु जी ने, ठीक है। नक्षत्र मंडल में कितने ऋषियों का निवास स्थान माना जाता है? नक्षत्र मंडल में माना जाता है सात ऋषियों का निवास स्थान। अगला प्रश्न है, सिद्धियां कितनी मानी जाती हैं? सिद्धियां मानी जाती हैं आठ, ठीक है। अगला प्रश्न है, निधियों की संख्या कितनी मानी गई है? निधियों की संख्या मानी गई है नौ। वायु कितने प्रकार की होती है? वायु पांच प्रकार की होती है, प्राण, अपान, व्यान, समान, उदान, ठीक है। ये आपको दिखाई नहीं दे रहा है, मैं बता देती हूँ आपको बोल के, ठीक है। आप रिपीट देख सकते हैं कि प्राण, अपान, व्यान, समान, उदान, ठीक है। ये पांच प्रकार की वायु होती है। काम के कितने, एक मिनट, काम के कितने बाण होते हैं? काम के बाण होते हैं पांच प्रकार के। पूजा कितने प्रकार की होती है? पूजा होती है सोलह प्रकार की। ऐसे याद कर सकते हैं कि सोलह श्रृंगार करके सोलह प्रकार की पूजा की जाती है, ठीक है। सोलह श्रृंगार भी तो सोलह ही होते हैं। पुराणों के अनुसार समुद्रों की संख्या कितनी है? पुराणों के अनुसार समुद्रों की संख्या है सात समुद्र, सात, ठीक है। अगला है हमारा प्रश्न, दिशाओं की संख्या कितनी मानी जाती है? तो दिशाओं की संख्या मानी जाती है दस, ठीक है, दस। अगला है यज्ञ कितने प्रकार के होते हैं? यज्ञ होते हैं पांच प्रकार के, ठीक है। अगला है विद्याओं की संख्या कितनी है? विद्याओं की संख्या चतुर्दश यानी चौदह है विद्याएं मानी गई हैं, ठीक है। अगला है कलाएं कितने प्रकार की होती हैं? कलाएं होती हैं सिक्सटी फोर, चौंसठ, ठीक है, चौंसठ कलाएं आनी चाहिए सबको, किसको आती है पर हमें तो नहीं आती है। अगला है किस रूप से, किस रूप में दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था? किस रूप में किया था? ये किया था भद्रकाली, ठीक है, भद्रकाली। सबसे बृहद पुराण किससे माना जाता है? सबसे बृहद पुराण माना जाता है स्कंद पुराण को। अगला है वाराणसी में कौन सा ज्योतिर्लिंग है? वाराणसी में है विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग। ठीक है, उज्जैन में कौन सा है ज्योतिर्लिंग? ये है महाकालेश्वर। उज्जैन में है महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग और वाराणसी में है विश्वनाथ। ठीक है, राक्षसों की माता का नाम क्या था? तो राक्षसों की माता का नाम दिति। ठीक है, राम का अवतार किस युग में हुआ था? राम के अवतार किस युग में हुआ था? त्रेता युग में। अगला प्रश्न है, ये सतयुग कितने वर्षों का माना गया है? सतयुग माना गया है कितने वर्षों का? तो ये माना गया है सत्रह लाख अट्ठाईस हजार का। ठीक है, मत्स्य पुराण में कितने वास्तुशास्त्र उपदेशकर्ताओं के नाम हैं? तो ये है अट्ठारह उपदेशकर्ताओं के नाम। अगला है भुवनों की संख्या पुराण में कितनी मानी गई है? भुवनों की संख्या मानी गई है चौदह। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस पुराण में सभी पुराणों की विषय सूची प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है नारद पुराण में। ठीक है, एडम्स ब्रिज रामायण में किस नाम से उद्धृत है? तो एडम्स ब्रिज रामायण में है राम सेतु के नाम से। ठीक है, रामायण के अनुसार राम की जन्म तिथि क्या है? रामायण के अनुसार राम की जन्म जन्म तिथि है चैत्र शुक्ला नवमी। ठीक है, उर्मिला लक्ष्मण के कितने पुत्र थे? ये थे दो पुत्र। ठीक है, लंका का प्रथम राजा कौन था? लंका का प्रथम राजा माल्यवान था। संजीवनी बूटी से लक्ष्मण को जीवित करने वाले वैद्य का नाम था, वैद्य थे ये सुषेण वैद्य। अगला है लवकुश का जन्म किस स्थान पर हुआ था? लवकुश का जन्म स्थान है वाल्मीकि आश्रम। ठीक, आश्रम। अगला है सीता के अपहरण के समय रावण का युद्ध किस सबसे पहले किससे हुआ था? ये सबको पता है, जटायु से हुआ था। ठीक है, अगला है हमारा प्रश्न, अंगराज रोमपाद की पुत्री का ना, नाम क्या था? ये था शांता। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, शांता के पति का क्या नाम था? शांता के पति का नाम था ऋष्यशृंग। ठीक है, ऋष्यशृंग। अगला है कैकसी किसकी माता थी? ये थी रावण की माता। ठीक है, देखिए कैकसी थी रावण की माता और केकई थी भरत की माता। ठीक है, अगला प्रश्न है सीता की प्रतिकृति बनाकर राम ने कौन सा यज्ञ किया था? ये किया था अश्वमेध यज्ञ। ठीक है, इंद्र ने किस मुनि की पत्नी का शील भंग किया था? तो इंद्र ने किया था गौतम ऋषि की पत्नी का शील भंग। ठीक है, अगला प्रश्न है इंद्र को युद्ध में बंदी किसने बनाया था? इंद्र को युद्ध में बनाया था मेघनाथ ने बंदी। अगला है श्री राम ने किस ऋषि के यज्ञ की रक्षा की थी? किस ऋषि की यज्ञ की की थी रक्षा? तो ये की थी विश्वामित्र जी के यज्ञ की। अगला है हनुमान जी की माता का नाम क्या था? ये था अंजना। हनुमान जी की माता का नाम अंजना। वशिष्ठ की पत्नी का नाम क्या था? ये है अरुंधति। भरत की पत्नी का नाम क्या था? मांडवी। ठीक है, अगला है हमारा प्रश्न, शत्रुघ्न की पत्नी का नाम श्रुतकीर्ति, ठीक है। अक्षय कुमार को किसने मारा था? अक्षय कुमार को मारा था हनुमान जी ने, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। अगला प्रश्न हमारा है, अहल्या किसकी पुत्री थी? अहल्या किसकी पुत्री थी? मुदगल की, ठीक है। देखिए एक्सप्लेन नहीं होंगे क्योंकि दो सौ क्वेश्चन करवाने हैं इसी वीडियो में, तो इतनी बड़ी बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, एक्सप्लेन करने लग जाएंगे तो, ठीक है। तो आ, हम टॉपिक वाइज भी करेंगे, हर एक वीडियो, हर एक टॉपिक को पूरी डिटेल से भी करेंगे, ठीक है। तो आप इस चैनल पर ऐसे ही बने रहें, ठीक है। तो चलिए आगे अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, श्री राम को भौगोलिक ज्ञान देने के लिए, यानी ज्ञान देने वाले ऋषि का दूसरा नाम क्या था? भौगोलिक ज्ञान देने वाले ऋषि का, अगस्त्य ऋषि का दूसरा नाम क्या था? ये था कुंभज, ठीक है। अगस्त्य ऋषि का दूसरा नाम कुंभज। सीता ने राम को सर्वप्रथम कहाँ देखा? तो ये देखा था पुष्प वाटिका में, ठीक है। सुग्रीव की पत्नी का नाम क्या था? सुग्रीव की पत्नी का नाम था लोमा। अगला प्रश्न है, बाली किस राज्य का राजा था? बाली किस राज्य का राजा था? पंपापुर का, ठीक है। हनुमान को किस अवतार का, किसका अवतार माना जाता है? हनुमान को किसका अवतार माना जाता है? रुद्र का, ठीक है। अगला प्रश्न है, रामायण में मुख्य छंद कौन सा है? रामायण में मुख्य छंद है अनुष्टुप छंद। अगला है, पुत्र उत्पत्ति हेतु दशरथ ने यज्ञ हेतु किसे पुरोहित बनाया? किसे पुरोहित बनाया था? ऋष्यशृंग ने, ठीक है, ऋष्यशृंग। ताटका, ताटका नहीं, ताड़का किसकी पुत्री थी? ताड़का थी सुकेतु की पुत्री। मंदोदरी किसकी पुत्री थी? मंदोदरी थी मयासुर की, ठीक है, मयासुर की। अगला है, कुंभकर्ण की पत्नी का नाम क्या था? कुंभकर्ण की पत्नी का नाम था वज्रजवला, ठीक है, वज्रजवला। शूर्पणखा का विवाह किसके साथ हुआ था? शूर्पणखा का विवाह हुआ था विद्युजिह्व, विद्युजिह्व के साथ, ठीक है। अगला है हमारा प्रश्न, महाभारत में पुत्र की अनुमति से किसने विवाह किया था? पुत्र की अनुमति से विवाह किया था शांतनु ने, ठीक है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, पांडु, धृतराष्ट्र तथा विदुर के जनक कौन थे? ये थे व्यास, ठीक है। व्यास के सम्मुख सत्य, सत्यवती की आज्ञा से आंखें बंद कर कौन गई थी? ये गई थी अंबिका, ठीक है। आगे है कि माद्री के पुत्र कौन थे? माद्री के पुत्र थे नकुल और सहदेव। अगला प्रश्न है, पांडु ने किस मुनि का हिरण रूप में विचरण करते हुए वध किया था? ये किया था किंद मुनि, ठीक, किंद मुनि आंसर आएगा इसका। अगला प्रश्न हमारा है, हिंडी हिडिंबा भीम की, भीम का पुत्र कौन था? हिडिंबा भीम का पुत्र था घटोत्कच, ठीक है, घटोत्कच। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कौरवों की भगिनी दुशला का विवाह किसके साथ हुआ था? ये हुआ था जयद्रथ के साथ। ठीक है, जयद्रथ किस राजा की पुत्री थी? किस राज्य का राजा था? सॉरी, तो जयद्रथ किस राज्य का राजा था? ये था अंग देश का राजा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, बभ्रुवाहन किसका पुत्र था? बभ्रुवाहन पुत्र था किसका? अर्जुन उलूपी का। अर्जुन को नपुंसक होने का श्राप किसने दिया था? ये दिया था उर्वशी ने। अर्जुन को नपुंसक होने का श्राप दिया था उर्वशी ने। अज्ञातवास के समय द्रौपदी का नाम क्या था? तो द्रौपदी का नाम था सैरंध्री। ठीक है, एकलव्य किसका पुत्र था? एकलव्य था हिरण्यधनु का पुत्र। ठीक है, हिरण्यधनु का। अठारह दिन तक चले महाभारत युद्ध में कुल कितने सेनापति बने थे? चार सेनापति बने थे। ठीक है, अगला प्रश्न है, पांडवों में हस्तिनापुर के से बाहर बारह वर्ष कौन रहा था? कौन रहा था? ये रहा था अर्जुन। व्यास के पिता कौन थे? व्यास के पिता थे पराशर ऋषि। अगला प्रश्न है, अभिमन्यु की माता कौन थी? अभिमन्यु की माता थी सुभद्रा। अगला प्रश्न है, नाग यज्ञ कर्ता जन्मेजय किसका पुत्र था? ये था परीक्षित। ठीक है, कर्ण किसका पुत्र था? कुंती का पुत्र था। श्री कृष्ण के शंख का नाम क्या था? ये था पांचजन्य। ठीक है, श्री कृष्ण के शंख का नाम पांचजन्य और पौंड्र था भीम के शंख का नाम, देवदत्त अर्जुन के था। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा अगला, भीष्म के शंख का नाम था पौंड्रक। ये आंसर। अनंत विजय किसके शंख का नाम था? ये था युधिष्ठिर। ठीक है, अगली अगला सॉरी अगला प्रश्न हमारा है, रुकम ने रुक्मणी का विवाह किसके साथ निश्चित किया था? तो रुक्म ने रुक्मणी का विवाह किया था शिशुपाल के साथ। रुक्मणी ने किस पुरोहित को श्री कृष्ण के पास भेजा था? किस पुरोहित को भेजा था? सतानंद को। ठीक है, अगला प्रश्न है, सांख्य दर्शन किस दार्शनिक श्रेणी में आता है? तो ये आता है आस्तिक दार्शनिक श्रेणी में। ठीक है, आयुर्वेद के किस ग्रंथ में सांख्य दर्शन सिद्धांतों का वर्णन है? आयुर्वेद के किस ग्रंथ में मिलता है? तो सुश्रुत संहिता में सांख्य सिद्धांतों का वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है, सांख्य दर्शन का वर्णन किस उपनिषद में है? तो सांख्य दर्शन का वर्णन मिलता है श्वेताश्वतर उपनिषद में। कपिल मुनि की माता का नाम क्या था? कपिल मुनि की माता का नाम था देवहूति। ठीक है, अगला प्रश्न है, कपिल मुनि के पिता कौन थे? तो ये थे कर्दम। ठीक है, कर्दम। सांख्य कारिका को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाना जाता है सांख्य सप्तशती, क्योंकि इसमें सत्तर कारिकाएं हैं तो इसे सांख्य सप्तशती कहते हैं। ठीक है, सप्तति। अगला है हमारा प्रश्न, सांख्य दर्शन अनुसार दुख कितने होते हैं? सांख्य दर्शन अनुसार दुख होते हैं तीन। ठीक है, आध्यात्मिक, आदि भौतिक और आदि दैविक।
सांख्य में अव्यक्त किसे कहा गया? अव्यक्त कहा गया है प्रकृति को, ठीक है। सांख्य में अविकृति क्या है? अविकृति है मूल प्रकृति। देखिए अव्यक्त किसे कहा गया है? प्रकृति को। विकृति, अविकृति भी कहा गया है मूल प्रकृति को, ठीक है। अगला प्रश्न है, सांख्य में विकृति कितनी है? विकृति है सोलह है, ठीक है। प्रकृति विकृति कितने तत्व हैं? प्रकृति विकृति हैं सात तत्व। अगला प्रश्न है, पुरुष क्या है? पुरुष क्या है? पुरुष है, इनमें से कुछ भी नहीं है, ठीक है। न प्रकृति है, न अवकृति, न प्रकृति विकृति, ठीक है। प्रमेय सिद्धि किससे होती है? प्रमेय सिद्धि होती है प्रमाण से, ठीक है। अगला प्रश्न है, सांख्य के अनुसार ब्रह्म का स्वरूप क्या है? सांख्य के अनुसार ब्रह्म का स्वरूप है सद असत ख्याति, ठीक है। अगला प्रश्न है, अनुमान का लक्षण सांख्य में क्या है? अनुमान का लक्षण है सांख्य में लिंग लिंगी पूर्वकम अनुमानम। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला है, प्रकृति की अनुपलब्धि का कारण क्या है? प्रकृति की अनुपलब्धि का कारण है सूक्ष्म, यानी सूक्ष्मता के कारण प्रकृति की अनुपलब्धि होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, महाभूत किससे उत्पन्न होते हैं? महाभूत उत्पन्न होते हैं तन्मात्रा से, ठीक है। सांख्य में सत्कार्यवाद में कितने कारण बताए गए हैं? सांख्य में सत्कार्यवाद में कारण बताए गए हैं पांच, ठीक है। अगला प्रश्न है, विषादात्मक कौन सा गुण है? विषादात्मक कौन सा गुण है? तमः, यानी तमः। लघु गुण कौन सा होता है? लघु गुण होता है सत्व गुण, ठीक है। तीन गुण होते हैं, सत्व रजस तमस, तो लघु गुण होता है सत्व। अगला है, भोक्तृ भाव से किसकी सिद्धि होती है? भोक्तृ भाव से पुरुष की सिद्धि होती है। स्पर्श तन्मात्रा से किसकी उत्पत्ति होती है? स्पर्श तन्मात्रा से वायु की उत्पत्ति होती है। अग्नि की उत्पत्ति किस तन्मात्रा से होती है? रूप से होती है, ठीक है। जल की उत्पत्ति किस तन्मात्रा से होती है? ये होती है रस से। आकाश की उत्पत्ति किस तन्मात्रा से होती है? शब्द से, शब्द तन्मात्रा से। अन्योन्य अभिभव आश्रय जनन मिथुन वृत्ति कौन है? ये है गुण, ठीक है। अगला है, सांख्य का साक्षी कौन है? सांख्य का साक्षी है पुरुष, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, सांख्य के में कितने कर्ण हैं? सांख्य में कर्ण कितने हैं? सॉरी, तेरह कर्ण हैं, तेरह कर्ण हैं। अगला प्रश्न है हमारा, अंतःकरण कितने प्रकार का होता है? अंतःकरण होता है तीन प्रकार का, ठीक है, मन, बुद्धि, अहंकार। अगला प्रश्न हमारा है, कपिल मुनि का शिष्य कौन था? कपिल मुनि का शिष्य था आसुरी, ठीक है। सांख्य में दुख का कारण कौन सा है कहा गया है? दुख का कारण कहा गया है रज। तम के कारण क्या उत्पन्न होता है? तन के सॉरी तम के कारण उत्पन्न होता है मोह।
अगला प्रश्न है, योग दर्शन का आदि वक्ता कौन है? तो आदि वक्ता है हिरण्यगर्भ। ठीक है, चित्त कितने प्रकार का होता है? चित्त होता है तीन प्रकार का। ठीक है, अगला प्रश्न है, क्रिया योग कितने प्रकार के होते हैं? क्रिया योग भी तीन प्रकार के होते हैं। और योगी कितने प्रकार के होते हैं? योगी होते हैं चार प्रकार के। ठीक है, योगी चार प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है, योग अनुसार बंधन कितने प्रकार के होते हैं? बंधन होते हैं तीन प्रकार के। देखिए, क्रिया योग तीन प्रकार के और चित्त भी तीन प्रकार के, बंधन भी तीन प्रकार के। ठीक है, ये लिखे हुए साइड में क्रिया योग, चित्त, बंधन, ये सब तीन प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला प्रश्न हमारा है, योग में कितने प्रमाण स्वीकृत हैं? तो योग में है तीन प्रमाण स्वीकृत, प्रत्यक्ष, अनुमान, शब्द। ठीक है, प्रत्यक्ष, अनुमान, शब्द। अगला प्रश्न है हमारा, योग दर्शन में अहिंसा क्या है? अहिंसा है यम। ठीक है, अनित्य को नित्य समझना योग दर्शन में क्या कहलाता है? ये कहलाता है अविद्या। ठीक है, ब्रह्मचर्य को योग में क्या कहते हैं? ये ब्रह्मचर्य में योग को कहते हैं, ब्रह्मचर्य को योग में क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? यम कहते हैं। दोषपूर्ण तरीके से द्रव्य अर्जन न करना कहलाता है अपरिग्रह। ठीक है, न करना, अर्जन न करना अपरिग्रह। अगला है, योग में स्वाध्याय क्या कहलाता है? स्वाध्याय कहलाता है नियम। ठीक है, मीमांसा दर्शन के अनुसार मोक्ष किससे प्राप्त होता है? मीमांसा दर्शन के अनुसार कर्म से क्या होता है? मोक्ष प्राप्त होता है। मीमांसा दर्शन के अनुसार कर्म करो, मोक्ष प्राप्ति करो। विपरीत ख्यातिवाद का समर्थक कौन है? तो कौन है? मीमांसा। ठीक है, अगला है कर्म का संन्यास, कर्म संन्यास का पक्षधर कौन है? तो कर्म संन्यास का पक्षधर है पूर्व मीमांसक। ठीक है, यज्ञ कर्म, यज्ञ का समर्थन कौन है? यज्ञ का है पूर्व मीमांसक, यानी पूर्व मीमांसक है यज्ञ का समर्थक, कर्म संन्यास का पक्षधर। ठीक है, अगला प्रश्न है, मीमांसा के अनुसार अनुबंध कितने प्रकार का होता है? अनुबंध होता है चार प्रकार का। कौन सा? अधिकारी, विषय, संबंध, प्रयोजन। ठीक है, अग्निना सिंचती वाक्य संगत क्यों नहीं है? क्योंकि इसमें अयोग, इसमें योग्यता का अभाव है, क्योंकि योग्यता नहीं है, क्योंकि अग्नि सींच नहीं सकती भी किसी चीज़ को, तो इसमें इस चीज़ की क्या है, योग्यता नहीं है, क्योंकि जल के द्वारा ही सींचा जा सकता, सींचा जा सकता है। अगला है, तंत्र वार्तिक के लेखक कौन है? तंत्र वार्तिक के लेखक हैं कुमारिल भट्ट। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा है, मीमांसा दर्शन का सूत्र क्या है? मीमांसा सूत्र का दर्शन है, सॉरी, मीमांसा दर्शन का सूत्र है अथ आतो धर्म जिज्ञासा। ठीक है, धर्म, सॉरी, मीमांसा दर्शन के अनुसार शब्द क्या है? मीमांसा दर्शन के अनुसार मीमांसा दर्शन के अनुसार शब्द क्या है? शब्द है नित्य, ठीक है। अगला देख लेते हैं हम, मीमांसा के कितने संप्रदाय हैं? मीमांसा के संप्रदाय हैं दो, ठीक है। अगला प्रश्न है, पार्थ सारथी मिश्र की रचना कौन सी है? पार्थ सारथी मिश्र की रचना है शास्त्र दीपिका, ठीक है। अगला है हमारा प्रश्न, अपौरुषेय वाक्य के कितने भेद हैं? अपौरुषेय वाक्य के भे, भेद कितने हैं? पांच हैं, ठीक है। कुमारिल भट्ट ने कितने द्रव्य स्वीकार किए? कुमारिल भट्ट ने किए हैं द्रव्य स्वीकार ग्यारह है, ठीक है। अगला है हमारा प्रश्न, कुमारिल भट्ट ने कितने पदार्थ स्वीकार किए? पदार्थ किए हैं पांच और द्रव्य किए हैं ग्यारह, ठीक है। सर्वाणी ज्ञानानि यथार्थानि कौन स्वीकार करता है? तो कौन करता है? प्रभाकर जी। चलिए आगे चलते हैं। आगे है साक्षात प्रतीति ही प्रत्यक्षम कौन स्वीकार करता है? ये करता है प्रभाकर। प्रभाकर कितने पदार्थ स्वीकार करते हैं? आठ पदार्थ, ठीक है। प्रभाकर करते हैं कितने पदार्थ? आठ पदार्थ स्वीकार करते हैं। प्रभाकर कितने द्रव्य स्वीकार करते हैं? नौ द्रव्य। प्रभाकर के अनुसार कितने गुण हैं? इक्कीस गुण हैं, ठीक है। मीमांसा के अनुसार कर्म के कितने प्रकार होते हैं? तो ये होते हैं तीन प्रकार। अगला प्रश्न हमारा है, ये लास्ट क्वेश्चन शायद, ये नहीं लास्ट तो नहीं होगा। यद रूपेण यन्निश्चितं तद्रूपम न व्यभिचरति तत् सत्यम किसने कहा? ये कहा शंकर जी ने, ठीक है। अगले प्रश्न पर हम चलते हैं। अभी तुम्हारे कम थोड़े ही रह गए होंगे क्वेश्चन, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं हम इन क्वेश्चंस को। अंत तक आप इस वीडियो में बने रहें क्योंकि अच्छे क्वेश्चन लेकर आई हूँ आपके लिए। चलिए आगे चलते हैं। भारतीय परंपरा संस्कृत को मानती है, क्या मानती है? अनादि देववाणी। गंधर्ववाणी नहीं मानती है, पुरावाणी भी नहीं, गोवाणी भी नहीं, तो क्या मानती है? अनादि देववाणी, ठीक है। सर्वाधिक प्राचीन संस्कृत है ग्रंथ कौन सा? तो सर्वाधिक प्राचीन संस्कृत ग्रंथ है ऋग्वेद, ठीक है। प्राचीन वैयाकरण लौकिक संस्कृत को किस नाम से पुकारते हैं? तो प्राचीन वैयाकरण जो है लौकिक संस्कृत को भाषा के नाम से पुकारते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, अल बुरैनी ने किन ग्रंथों का अरबी भाषा में अनुवाद किया? तो किन ग्रंथों का किया था? योग सूत्र, सांख्य कारिका, इन दो का अरबी भाषा में क्या किया था? अनुवाद किया था, ठीक है। भगवत गीता का सर्वप्रथम फारसी भाषा में अनुवाद किसने कराया था? तो ये करवाया था दारा शिकोह ने, ठीक है। शाकुंतलम का अंग्रेजी अनुवाद सर्वप्रथम किसने किया था? विलियम जोन्स ने किया था। अगला प्रश्न हमारा है, अथर्ववेद का फारसी अनुवाद किसने कराया था? ये कराया था दारा शिकोह ने, ठीक है। सिर अकबर में किन ग्रंथों का फारसी अनुवाद किया गया है? सिर अकबर में किन ग्रंथों का फारसी अनुवाद किया गया? किन नहीं, कितने ग्रंथों का ये किया गया है? पचास उपनिषदों का, ठीक है। सिर्रे अकबर का फ्रेंच तथा लैटिन में अनुवाद सर्वप्रथम किया था किसने? डुपेरन ने, ठीक है। इंडिस्केन स्टेडियन जर्मन भाषा में किसने किया, किसने लिखी? वेबर ने लिखी है। अगला प्रश्न हमारा है, मैक्समूलर ने कितने उपनिषदों का अंग्रेजी अनुवाद किया था? ये किया था बारह उपनिषदों का, ठीक है। मैक्समूलर ने उपनिषदों का कितने अंग्रेजी में अनुवाद किया था? बारह उपनिषदों का। श्लेगल ने कौन सा ग्रंथ लिखा? ये लिखा था भारतीय, भारतीयों की भाषा और विज्ञान, ठीक है। शाण भाषा के अनुसार के साथ ऋग्वेद का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया? ये किया था विल्सन ने। शाण भाषा के साथ किया था ऋग्वेद का अंग्रेजी अनुवाद किसने? विल्सन ने। अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, प्राचीन संस्कृत साहित्य का इतिहास किस विदेशी ने लिखा? तो प्राचीन संस्कृत साहित्य का इतिहास लिखा है मैक्समूलर ने, ठीक है। पातंजल महाभाष्य का अंग्रेजी अनुवाद किसने किया है? किल हॉर्न ने, ठीक है। तुलनात्मक वैदिक माइथोलॉजी का लेखक कौन है? मैक्समूलर है। ऋग्वेद का जर्मन में अनुवाद किसने किया? लुडविग ने। अगला प्रश्न है, मनुस्मृति का मनुस्मृति का अंग्रेजी अनुवाद सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था किसने किया था? विलियम जोन्स ने। अगला प्रश्न है, संस्कृत संधियों का लैटिन, ग्रीक, जर्मन एवं फ्रांसी सॉरी फारसी के साथ तुलनात्मक विवेचन किसने किया? एफ वोप ने, ठीक है। अगला है हमारा भर्तृहरि शतकम का डच में अनुवाद किया था, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अब्राहम रोजर ने। क्लासिकल संस्कृत लिटरेचर का लेखक कौन है? तो यह कीथ। वैदिक इंडेक्स, ये इंपॉर्टेंट है इसमें। वैदिक इंडेक्स का लेखक कौन है ये पूछा भी गया है नेट के एग्जाम पेपर में भी, मैकडोनल्ड, ठीक है, मैकडोनल्ड है वैदिक इंडेक्स का। अगला प्रश्न है, संस्कृत आम लोगों की बोलचाल की भाषा थी, इसका प्रमाण सर्वप्रथम मिलता है कहाँ पर मिलता है? रामायण में मिलता है। वैदिक एवं लौकिक संस्कृत में अंतर का कारण है परिवर्तनशीलता, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक प्राकृत संस्कृत में अंतर का कारण क्या है? तो प्राकृत तथा संस्कृत में अंतर का कारण क्या है? जन सामान्य का व्यवहार, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, अभी हमारे कितने क्वेश्चन, बारह सौ नौ क्वेश्चन कंप्लीट होने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को अंत में लाइक करके जरूर जाइए और अगर चैनल पर आप नए हैं या फिर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देख लेते हैं हम। आगे हमारा क्वेश्चन है, एक मिनट, भरत मुनि ने अपने समय में प्रचलित कितने प्राकृतिक प्राकृतों का उल्लेख किया है? तो भरत मुनि ने अपने समय में कितने प्राकृतों का उल्लेख किया है? प्राकृतों का ये किया है सात का, ठीक है। पाली के भाषा के उदय का कारण क्या है? पाली भाषा के उदय का कारण है क्लिष्ट संस्कृत प्रयोग, ठीक है। ये हमारे बारह सौ नौ क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। ऐसे ही मैं ऐसे वीडियो डालती रहूँगी आपके लिए, इसलिए इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके पास नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचना चाहिए, तभी आप वीडियो देख पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए। Thank you so much video को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।